Hi friends, welcome to Mamta's kitchen. और आज हम लोग एक बहुत ही बेहतरीन रेसिपी सीखेंगे जो कि आपके डेली यूज़ के लिए बहुत ही काम की रेसिपी है, जो कि अक्सर आप लोग बनाते ही होंगे, और वो है पूड़ियाँ। पूड़ियाँ हम लोग अक्सर दिन ब दिन बनाते हैं। तो देखिए, इसमें कुछ ट्रिक्स को फॉलो करेंगे तो बहुत ही अच्छी पूड़ियाँ बनकर तैयार होंगी। तो इसके लिए मैंने देखिए दो कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। नॉर्मल जो हम लोग घर में यूज़ करते हैं गेहूँ का आटा, वही दो कटोरी मैंने आटा लिया है। आप किसी भी नाप की कटोरी ले सकते हैं। और इसमें जो अच्छा इफ़ेक्ट आएगा पूड़ी बनाने में, जो एकदम क्रिस्पी और फूली फूली पूड़ियाँ बनेंगी, तो उसका मेन इंग्रेडिएंट है दूध। तो इसके लिए मैंने दो कटोरी आटा लिया है और ये देखिए मैंने इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाला है और एक छोटी चम्मच मैं इसमें पिसी हुई चीनी डालूँगी। इससे ही पूड़ी का कलर, क्रिस्पनेस सब बहुत अच्छी आएगी इससे, चीनी डालने से। और इसमें मैं आधा कटोरी दूध डालूँगी। अगर दो कटोरी आटा है तो आधा कटोरी आपको दूध लेना है, यही रेशियो रखना है आपको इसके लिए। तो पहले मैं जो है दूध से आटा गूंदूँगी। थोड़ा थोड़ा दूध डालना है, इकट्ठा सारा दूध नहीं डालना है। थोड़ा थोड़ा करके दूध डाल के और आपको आटा गूंदना है। और आटा आपको मुलायम नहीं गूंदना है, इसके लिए आपको टाइट आटा गूंदना है। तो थोड़ा थोड़ा डाल के आटे को गूंदेंगे, जिससे कि आटा एकदम से सॉफ्ट ना हो जाए। पूड़ी के लिए आटा थोड़ा सा टाइट ही गूंदा जाता है, लेकिन अगर आपको कचौड़ी बनानी हो तो फिर आटा आप टाइट ना गूंदिएगा, फिर थोड़ा सा सॉफ्ट गूंदिएगा। लेकिन मैं आपको ये पूड़ी के लिए बता रही हूँ, तो थोड़ा थोड़ा करके दूध डालते जाइए और आटा आप गूंदते जाइए। देखिए इसी तरीके से गूंदना है जैसे मैं गूंद रही हूँ। और आप इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही बेहतरीन पूड़ियाँ बनकर आपकी तैयार होगी। एक एक पूड़ी बहुत बढ़िया फूलेगी और कोई भी पूड़ी आपकी जो है पिचकेगी नहीं, बहुत बढ़िया पूड़ियाँ बनकर तैयार होंगी इससे। देखिए मैंने दूध डाल दिया, अब दूध मेरा सारा ख़त्म हो गया है, मैं इसको गूंद रही हूँ इसी से। और अब जितनी मुझे पानी की ज़रूरत होगी उतना मैं पानी डाल के, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक टाइट आटा लगाकर तैयार करूँगी। यही कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिनको आप फॉलो करेंगे तो आपकी पूड़ियाँ बहुत बढ़िया बनेंगी। देखिए अब मैं पानी से गूंद रही हूँ आटे को। पानी भी थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है ताकि आटा एकदम से मुलायम ना हो जाए। थोड़ा थोड़ा पानी करके डालिए और आटे को सख्त गूंदना है पूड़ी के लिए। देखिए हमारा आटा गूंद के रेडी हो गया है। इतना टाइट गूंदना है जितना आपको वीडियो में दिख रहा है, इससे मुलायम नहीं करना है। अब मैं हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा के और इसके ऊपर लगा दूंगी ताकि इसके ऊपर कोई क्रैक्स वगैरह ना आए और बढ़िया आटा हमारा रहे। थोड़ा सा मसल के मैं इसके ऊपर ऑयल लगा लूँगी थोड़ा सा।
ये देखिए, मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है हाथ में, ऐसे ही आपको भी लेना है। और चारों तरफ से लगा के और इसको थोड़ा सा मैश करके और आप इसको रख दीजिएगा। देखिए, अब मैं इसको ढक के आधे घंटे के लिए रख दूंगी और उसके बाद जो है मैं इससे पूड़ियाँ बेलकर तैयार करूँगी। मेरा आटा रेडी है, अब मैं इसको ढक के रख देती हूँ आधे घंटे के लिए। ये देखिए, मैंने रख दिया ढक के। अब आधा घंटा हो गया है तो मैं जो हूँ ये देखिए पूड़ियाँ बेल रही हूँ। मैंने इसके लिए बेलन के लिए बेलन पे थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। मुझे इसमें पराथन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसको ऐसे ही बेलना है। देखिए, मैंने आटे की लोइयाँ बना ली हैं और मैं पूड़ियों को बेल रही हूँ। अब इसकी पूड़ी जो है मोटी नहीं बेली जाएगी, नॉर्मल बेली जाएगी ये पूड़ी। आटे उस पर बेलन पे तेल लगा लेंगे तो बहुत इजी हो जाएगा आपको पूड़ी को बेलना। एक बन गई है, अब मैं दूसरी बेलती हूँ, आप देखिए। अब दूसरी भी पूड़ी बेल गई है हमारी। इस तरीके से मैंने चार पांच पूड़ियाँ बेल कर तैयार कर ली हैं। मैं आपको दिखाती हूँ अभी। ये देखिए, और अब मैं इनको फ्राई करूँगी। और फ्राई करने के लिए क्या ट्रिक्स है, देखिए मैंने जो है ऑयल को गर्म करने के लिए कढ़ाई में रख दिया है और ऑयल प्रॉपर गर्म हो जाना चाहिए हाई फ्लेम पे। तो जब ये गर्म हो जाए तो आप ये आटे का थोड़ा सा टुकड़ा डाल के देख लीजिएगा। अगर ये ऊपर आ जाता है फटाफट तो इसका मतलब ऑयल हमारा अच्छा रेडी हो गया है तलने के लिए। तो देखिए ये ऊपर आ गया है, नीचे नहीं बैठ रहा है, तो इसका मतलब हमारा ऑयल जो है हॉट हो गया है, पूड़ी तलने के लिए बिल्कुल तैयार है। मैं इसको निकाल देती हूँ। और अब जो मैंने पूड़ियाँ बेल के रखी थी वो मैं आपको तल के दिखाती हूँ। मेरी एक एक पूड़ी बिल्कुल बढ़िया फूल के तैयार होगी और इसमें कुछ भी मैं कटिंग नहीं करूँगी, सीधे आपको दिखाऊँगी। देखिए मैंने एक पूड़ी डाली है और ऐसे हल्का हल्का प्रेस करते हुए आपको पूड़ी को तलना है। तो देखिए कितनी बढ़िया फूली हुई पूड़ी बनकर तैयार हुई है। पलट लेंगे, देखिए नीचे से लाल हो गई है, अब दूसरी तरफ से लाल कर लेंगे और इसको निकाल लेंगे। कितनी बढ़िया मज़ेदार हमारी पूड़ियाँ बनकर तैयार हुई हैं देखिए। अब मैं दूसरी डालती हूँ आपको दिखाने के लिए।
और इसको भी ऐसे ही हल्का सा प्रेस करेंगे और ये भी बढ़िया फूल कर निकल आएगी। देखिए आपके सामने आप देख रहे हैं कितनी बढ़िया हमारी पूड़ियाँ बनकर तैयार हो रही हैं। और इसमें एक चीज़ और है कि अगर आपको जो है पूड़ी को थोड़ा सॉफ्ट रखना है तो आपको थोड़ा सा कम तलना है और तुरंत फ्राई करके खाना है तो आप इसको थोड़ा सा और लाल करेंगे तो वो और लाल हो जाएगी और खाने में क्रिस्पी हो जाएगी थोड़ी सी। फिर वो अगर क्रिस्पी वाली पूड़ियाँ आप रख देंगे तो वो सॉफ्ट नहीं रहती ज़्यादा देर। तो जो पूड़ियाँ आपको सॉफ्ट रखनी है ज़्यादा देर के लिए तो उसको आप थोड़ा सा कम तलिएगा, लाल मत करिएगा। देखिए मैं तीसरी पूड़ी डाल रही हूँ, ये भी वैसे ही बनकर तैयार हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी फूलने में। देखिएगा आप, देखिए कितनी बढ़िया फूल कर तैयार हो गई पूड़ी। और इसमें मैंने कोई कटिंग नहीं करी ये वीडियो में, आपको डायरेक्ट दिखा रही हूँ सीधे। तो इस तरीके से मैंने अपनी सारी पूड़ियों को जो है तलकर तैयार किया है। ये देखिए एक और पूड़ी डाली मैंने, पांच पूड़ियाँ बेली थी, अब ये मैंने चौथी पूड़ी डाली है और ये भी वैसे ही बनकर तैयार हो जाएगी, देखिएगा आप। तो है ना मैजिक एक तरीके का ये, आप लोग इस मैजिक को ज़रूर फॉलो करिएगा और बहुत मज़ा आएगा आप लोग को पूड़ियाँ बनाने में, कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखिए ये भी हमारी पूड़ी रेडी हो गई है। अब एक और डालूंगी। इसमें भी वही मैजिक काम करेगा, आप देखिएगा ये भी फूल कर तैयार हो जाएगी। देखिए कितनी बढ़िया पूड़ी बनकर हमारी तैयार हुई है। और इसमें बता रही हूँ कि आपको अगर थोड़ी सी मुलायम रखनी है तो आप जैसी मैं दिख रही वीडियो में आप इस तरह की निकाल के रख लेंगे तो ये पूड़ियाँ जो है टाइट नहीं रहेंगी और सॉफ्ट बनी रहेंगी सारा दिन। तो ये तो थी मेरी आज की वीडियो। देखिए हमारी पूड़ियाँ बनकर बिल्कुल रेडी हो गई हैं सारी। मेरे को ज़्यादा लाल करना था तो मैंने इसको ज़्यादा लाल कर लिया और मैं इसको प्लेट में निकाल लूँगी। देखिए मेरी सारी गर्मा गर्म पूड़ियाँ बनकर तैयार है। और इसको मैंने जो है दाल के साथ सर्व किया है, तो आप चाहो तो दाल के साथ सर्व करो या किसी आलू की सब्ज़ी के साथ सर्व करो, जिसके साथ आपको पसंद हो आप इस पूड़ियों को सर्व कर सकते हो। तो मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।